Welcome friend, yukti ias के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं Amar Arvind आप लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। साथ ही साथ आप सभी सफल अभ्यर्थियों का हार्दिक बधाई अगले पड़ाव तक पहुंचने के लिए। अभी स, अभी सफ़र रुका नहीं है, अभी जारी है। तो आप लोग चीज़ों को समझिए कि इंटरव्यू को कैसे अगले फेज़ तक हम लोग पहुँचे। तो इसके लिए आप लोगों को आज मैं थोड़ा सा कुछ क्रक्स आप लोगों को बताना चाहता हूं, जिसको आप लोग ध्यान में रखकर आगे आप लोग अगला पड़ाव पहुंचने में आप लोग का मदद साबित हो। साथ ही साथ उन अभ्यर्थियों को जिनका रिजल्ट नहीं आया है, संयम के साथ, धैर्य के साथ आगे की रणनीति अपनी तय करें और सफल होने का प्रयास करें। इसमें नेगेटिव थॉट लाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत से ऐसे पड़ाव आपके अभी जीवन में आने वाले हैं जो अपेक्षा आप लोग करते हैं और वो आप लोगों को उसकी पूर्ति नहीं हो पाती है। इसी में इसी को लेकर हम आगे आगे उन सब चीज़ सभी बातों पर, सभी पहलुओं पर बात करेंगे जो आपके लिए इंटरव्यू ओरिएंट आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, ताकि एक असफल जो इंटरव्यू में रहा है उसने क्या क्या गलतियां किया है उस पर मैं विशेष चर्चा आप लोग करूंगा। सभी सफलता की बात करते हैं। अगर आप लोग अपनी असफल पहलुओं को अगर दूर कर लें तो सफलता प्राप्त करने में आप लोगों की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका वो हो सकती है। इसी को ध्यान में रखते हुए सभी अभ्यर्थी अंत तक जरूर देखिए इस वीडियो को और कुछ सीखिए इससे कि आप लोग इस दौरान आप लोगों को क्या नहीं करना है और क्या करना है, जिससे आपका सफलता आप लोगों के लिए एक मानक के रूप में सभी सभी के सामने आए। साथ ही साथ उन अभ्यर्थियों के लिए भी ये वीडियो बहुत ज़रूरी है जो इंटरव्यू आप देने वाले हैं। साथ ही साथ जो अगले अगले वर्ष सिक्सटी सेवन का पीटी भी देंगे, उसके बाद वो अगले चरण में पहुंचेंगे। तो अभी से ही सारी चीज़ों को तैयारी करनी होती है, तो इन सब चीज़ों पर हम लोग विशेष चर्चा करेंगे। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं, तो देखते हैं क्या है। देखिए, सबसे कुछ की पॉइंट आप लोगों को पता होनी चाहिए, तभी जाके आप लोगों का इंटरव्यू में कुछ चीज़ें आप लोगों को स्पष्ट होगा। आप लोग ये मत समझिए कि इंटरव्यू अगर आप लोग का मेंस आ गया तो इंटरव्यू में फाइनल आप लोग का लिस्ट में नाम आ जाएगा। इस बीच में बहुत से अभी अंतर्विरोध, अंतर्गतिरोध आप लोगों के लिए उत्पन्न होगा और बहुत से ब्रेक अभी देखने को मिलेंगे, तो उन सभी को दूर करना है। ज़रूरी है कि जिनका प्रयास अच्छा रहेगा, ज़रूरी है जिनका प्रयास बेहतर होगा उनका रिज़ल्ट फाइनल रिज़ल्ट होगा। कुछ आंकड़ों को पहले समझ लीजिए, उसके बाद हम लोग आगे बात करेंगे। देखिए, टोटल जो वैकेंसी थी नौ सौ सीट है, जिसमें जो छः सौ अड़सठ है, छः सिक्स एटी नाइन जो है, six eight nine six hundred eighty nine seat जो है बॉयज़ कैटेगरी के लिए, सभी का सभी कैटेगरी के लिए बॉयज़ लेवल का, और टू वन वन जो है वो फीमेल के लिए है। तो ये ध्यान रखना है कि नाइन सौ जो नाइन हंड्रेड सीट है उसमें रिजल्ट कितना आया है। रिजल्ट आपको एट ट्वेंटी एट आया है। तो समझ सकती है एक सीट के लिए कितने लोग यहाँ लगभग दुगने का रिजल्ट है, टू पॉइंट वन का रिजल्ट है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, लगभग औसत मान के चलिए तो दो का रिजल्ट है, अर्थात एक सीट पर एक कैंडिडेट है। तो इस बार फाइट बहुत ज़्यादा है, ज़बरदस्त फाइट है। ये सिक्सटी फोर वाला या सिक्सटी फाइव वाला स्थिति नहीं है, जहाँ पर आप लोग बहुत अच्छा वहाँ पर रिजल्ट दिया गया था। तो चलिए इन सब चीज़ों को देख लीजिए, पहले समझ लीजिए, उसके बाद हम लोग बात करेंगे। मैं आप लोगों को क्या गाइड कर सकता हूँ, यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए मैं क्या हूँ, किस रूप से आप लोगों के लिए सामने आया हूँ, आता हूँ डेली। तो मैं पोस्ट ग्रेजुएट हूँ हिस्ट्री ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से। सिक्स ईयर का आप लोगों को एक्सपीरियंस मुझे है, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह पढ़ाने का विभिन्न संस्थानों पर। अब मैं जल्द से जल्द बड़े प्लेटफॉर्म पर जुड़ने का जुड़ने का वो प्रोसेस चल रहा है। इस वीक में ही एक बड़े प्लेटफॉर्म पर जहां दस से बारह बिलियन लोग हैं, व्यूअर हैं, वहां पर मैं जल्द से जल्द जुड़ रहा हूं, क्योंकि मुझे इस प्रोसेस में लगा हुआ है सारा चीज़ें सारी चीज़। मैं तीन टाइम आप लोगों को इंटरव्यू में फेस कर चुका हूं। तो इस दौरान क्या एक हिंदी भाषी स्टूडेंट के लिए क्या दिक्कतें होती है, तो इन सब चीज़ों को हम लोग विशेष चर्चा करेंगे। क्या मैंने इस, इस दौरान गलतियां की, हर बार कौन कौन सी गलतियां शेष रह जाती थी। मेरा मेंस में नंबर कम नहीं रहता था, ध्यान रखिएगा, मेरा मेंस में नंबर कम नहीं होता था, इंटरव्यू में नंबर कम हो जा रहा था, जो बहुत ही घातक साबित हुआ मेरे लिए, जो मैं अभी आप इस दौरान अभी आप लोग के सामने हूँ। तो उन्हीं सब बारीकियों को मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सफलता प्राप्त करने के लिए किस पॉइंट पर आप लोगों को विशेष बल देना है। ऑप्शनल पेपर में आप लोगों को पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लेता हूं तथा मॉक इंटरव्यू में मैं इसी रूप से मैं आप लोगों के सामने हूं, जिनका ऑप्शनल है। मुझे हिंदी भाषी में वन सेवन टू आया है मेंस में, bpsc के मेंस में। तो आप लोग अगर किसी को अगर लगता है कि ऑप्शनल पेपर में कोई दिक्कत हो रही है हिंदी माध्यम प्लस इंग्लिश माध्यम वाले को भी, तो मुझे आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आप ये नंबर दिया हुआ है तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं या मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैं जैसे ही फ्री होऊंगा आप लोगों से पर्सनली बात कर लूँगा। तो बेहिचक आप मेरे इस चीज़ों को समझिए कि bpsc में एक सौ बहत्तर चौंसठवीं में आना, पैंसठवीं के दौरान आना बहुत ही मायने रखता था। तो आप इन सब चीज़ों को समझिए, पर्सनल गाइडेंस जिन जिन्हीं को चाहिए तो वो ज़रूर कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ जी एस पेपर में मैं क्या लेता हूँ, history, modern history, polity, I R और करंट अफेयर्स का जो प्रश्न होते हैं मेरे द्वारा शामिल होते हैं। यह लिंक है, टेलीग्राम लिंक है, तो आप लोग जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ ये बार कोड है, आप लोग इसे स्कैन करके हम सब लोग से जुड़ सकते हैं। चलिए हम लोग बात करते हैं preparing for your final interview. आप लोगों का सिलेक्शन जरूर होना चाहिए। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फ्री मॉक टेस्ट यहाँ लिया जाएगा, जो भी इस दौरान जल्द ही जारी कर दी जाएगी bpsc आयोग के द्वारा। रिजल्ट आप लोगों का ये जो प्रोग्राम होता है इंटरव्यू डेट का प्रोग्राम जल्द से जल्द जारी कर दिया जाएगा। तो इस इस दौरान हम लोग फ्री मॉक टेस्ट आप लोग के लिए ऑर्गेनाइज कराए, कोई पैसा नहीं लगेगा। लिंक है, आप लोग व्हाट्सएप लिंक दिया रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लिंक जुड़ जाइए। बहुत से लोग अभी तक जुड़ चुके हैं, तो जल्द से जल्द आप लोग जो भी बचे हैं जिन तक ये वीडियो पहुंच रहा है तो सारे लोग उस लिंक को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहता है, आप लोग ऐड हो सकते हैं। तो उसके साथ ही हम लोग जो मॉक इंटरव्यू होगा उन स्टूडेंट उन टॉपर्स के साथ होगा जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो बार बार एग्ज़ाम इस इंटरव्यू तक जाते हैं। साथ ही साथ जो फाइनल जिनका कटअप हो चुका है हर स्टेट में, बिहार में, तो इन सबों को लेकर आया जाएगा एक बेहतर प्लेटफॉर्म के साथ। तो हम लोग इस पर बात करेंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग को साक्षरता के संदर्भ में, चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करना है। साक्षरता एक सौ बीस नंबर का है, सभी लोग जान रहे हैं, जो भी अभी तक जो bpsc को समझ रहे हैं, जिनका रिजल्ट हो चुका तो तो जान ही रहे हैं, जिनका नहीं हो रहा वो भी जान रहे हैं कि साक्षरता इंटरव्यू कितना bpsc लेता है, वन ट्वेंटी वन ट्वेंटी का लेता है। यह बहुत ही, अगर आप अस्सी प्लस हैं स्कोर इंटरव्यू में आ जाता है अस्सी प्लस, और कट ऑफ मेंस का कोई भी हो तो आपका सिलेक्शन की जो अंतिम सिलेक्शन होगा वो आने का उम्मीद बढ़ जाता है। और जितना इसमें प्लस होंगे रैंक आप लोगों का बढ़ता जाता है। लास्ट सिक्सटी फाइव में वन ट्वेंटी में आपको एक कैंडिडेट के चंदन जी थे, उनका एक वन टेन आया है। तो सोच के देखिए कितना बेहतर रिजल्ट उनका मॉक इंटरव्यू गया है। इन सब चीज़ों को हम लोग देखेंगे वो कैसे लाते हैं, कैसे उनका रिजल्ट रहा, उनको भी लाने का प्रयास इस प्लेटफॉर्म पर रहेगा। तो हम लोग जल्द ही बात करेंगे उनसे। अब क्या करना है इस दौरान आप लोग को इस पर बल देना है और फाइनल रिजल्ट हो जाए ये, इसके लिए आप लोग को क्या करना है। खासकर आप लोग को इस दौरान किस रूप से अपने आप को संयमित रखना है, क्या पढ़ना है, किस रूप से आप लोग को आगे बढ़ना है जिससे फाइनल रिजल्ट हो जाए और आप एक विनर के रूप में सोसाइटी के सामने आए, राज्य के एसेट के रूप में आए और भारत सरकार जो है भारत देश के लिए उसके लिए एक एसेट बने आप लोग। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले तो ध्यान रखना है, क्या नहीं करना है, ये सब चीज़ों पर हम लोग को बात करें। तो सबसे पहले देखिए सिलेबस जो है उसे एक बार ज़रूर रिवाइज कर लीजिए। जी एस प्लस मेंस जो आप लोग का ऑप्शनल रहा है, ऑप्शनल मेंस में जी एस मेंस का और ऑप्शनल आप लोग, तो ये दोनों सिलेबस को अच्छे से आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा। उसके मेन क्रक्स पार्ट को आप लोग ज़रूर उसे देख लीजिएगा। मेंस और अभी के दौरान में बहुत लंबा समय हो गया है तो बहुत सी चीज़ें आप लोग से छूट जाती है। तो ऐसा नहीं आप लोग रखिएगा कि मुझे सिलेबस पूरा याद है, याद है तो भी एक बार सिलेबस को ज़रूर देखिएगा। सिलेबस को एक नोट नोटबुक में नोट कर लीजिए जो इम्पोर्टेंट सिलेबस है। ऐसा करने से होगा कि आप लोग के पास ये हो जाएगा कि नहीं मुझे किन बिंदुओं पर विशेष चर्चा करना है। और अभी इंटरव्यू ओरिएंट तैयारी करनी है, मेंस ओरिएंट तैयारी नहीं करनी, इंटरव्यू ओरिएंट तैयारी करनी है। जहाँ पर आप लोगों को इंटरव्यू में होता है पी टी प्लस मेंस दोनों का आप लोगों को क्रक्स मिलेगा इंटरव्यू में। कुछ क्वेश्चन पीटी ओरिएंट हो सकता है, कुछ क्वेश्चन आपको मेंस ओरिएंट हो सकता है। तो देखिए ध्यान रखना है कि जो सिलेबस आपका है उसी पर कमांड बेहतर तरीके से बनाए रखिएगा, तो आप लोग इजी वे में वहाँ पर पहुँच सकिएगा इंटरव्यू बोर्ड के मेंबर के पास बेहतर तरीके से। और कुछ बातें आप लोगों को मैं अभी आगे बताऊंगा जो मैंने इंटरव्यू bpsc ऑफिस में मैंने गेन किया था, उसे मैं बताऊंगा कि कितना अच्छा माहौल है, क्या नहीं है, क्या वहाँ ट्रीट किया जाता है स्टूडेंट अभ्यर्थी के साथ, तो उन सब विशेष पर चर्चा करेंगे। आप लोग को याद रखना चाहिए यहाँ पर define what to do read, परिभाषित करें कि क्या पढ़ना है। सबसे पहले तो सिलेबस के अनुसार परिभाषित करें कि हमें किन बिंदुओं पर आप लोगों को इन सब चीज़ों को समझना है, कौन सा टॉपिक अभी शेष रह गया है जिसमें आप अभी भी हिचकिचा रहे हैं, जिसको कर लेना ज़रूरी है। तो इन सब चीज़ों को आप खुद देखिएगा, कोई ये तीसरा व्यक्ति नहीं बता सकता, दूसरा व्यक्ति नहीं बता सकता। आपकी क्या कमजोरी उसे पहले मजबूत कीजिए। इस दौरान अभी समय है, जस्ट लग जाइए, उत्साह बाद में मनाते रहिएगा, जब फाइनल रिजल्ट आ जाएगा उसके उत्साह ही उत्साह रहेगा। तो अभी जस्ट आप लोग ये करिए, परिभाषित करिए सिलेबस को क्या करना है। साथ में bpsc बोर्ड में प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, how question are asked in B P S C board, इस पर रिसर्च कीजिए। बहुत से मार्केट में आते हैं, बहुत से भी। अब मैं आप लोगों को पर्सनली आप लोगों को कुछ प्रश्न दूंगा जिस जो एग्जाम ओरिएंट मिनिमम प्रश्न हम लोग सभी बोर्ड में रहता है, वो वो अगर दस चार बोर्ड के मेंबर बैठा हुआ है, चार बोर्ड बैठा हुआ है एक दिन में चार बोर्ड, तो उनमें कॉमन प्रश्न वो सब होता है ही है। सभी बोर्ड में आप लोगों को कॉमन प्रश्न वो होगा, वो कॉमन प्रश्न मैं आप लोगों को एक लिस्ट दे दूंगा, उस पर ही आप लोग विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ सभी आवश्यक अंतर्निहित विषयों को कवर करना है, जैसे करेंट को पॉलिटी के साथ जोड़ के देखना है, ज्योग्राफी के साथ देखना है भी, साथ में इंटरनेशनल रिलेशनशिप अभी क्या हो रहा है करेंट के इशू में, टॉपिक वाइज चीज़ों को अंतर्निहित विषय हैं उनको कंसाइज करके अभी देख लेना लास्ट our our में। ये फटाफट आप लोग दस से पंद्रह दिन में कवर कर लीजिए, ज़्यादा दिन समय नहीं रखिए। मुझे जहाँ तक लग रहा है वन से वन हाफ महीना जो होगा, डेढ़ महीने के अंदर इंटरव्यू का प्रोसेस स्टार्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी पहले ही बहुत लेट हो चुका है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है। टेक्स्ट बुक को आप लोग जो पढ़े हैं उसको एक बार रिवाइज कंसर्न रूप से देख लीजिएगा। जो भी मेन इंपॉर्टेंट सारे टेक्स्ट बुक को नहीं पढ़ना, मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर कर लेना। जैसे आप लोग हिस्ट्री में होगा, हिस्ट्री में जिनका हिस्ट्री ऑप्शनल होगा हिस्ट्री का बुक्स अच्छे से देख लेंगे। जिनका पॉलिटी या I R होगा या लोक प्रशासन पबेड होगा, वो पॉलिटी के बुक्स जो होंगे उसे रेफरेंस बुक्स को फटाफट महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर कर लेना है। तो सारे लोग अपने आप को टेक्स्ट बुक को सिलेबस को कवर कर लेना है इन दस से पंद्रह दिन में। देखिए दस से पंद्रह दिन की बात कर रहा हूँ, तो अभी से ही आप लोग दिचोड़ मेहनत करके लग जाइए, कोई एक्सक्यूज़ नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए रिजल्ट कैसा आया, आंकड़ों पर ध्यान दीजिए, इसी पर विशेष आप लोगों को बात देखनी है। यहीं से समझ में आएगा कि कंपटीशन किस रूप में आप लोगों के सामने होगा। देखिए सीट कितना है, सीट है दो सौ अस्सी सीट है जनरल के लिए और उसमें रिजल्ट आया सेवन फाइव फाइव का। ई डब्ल्यू एस जो जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है वर्ग, जनरल में उनका छियासठ सीट है टोटल जो नौ सौ में है, और वन सिक्स सिक्स में यहाँ पर मैंने उन लोगों को शामिल नहीं किया है जो जो स्पेशल कैटेगरी के होते हैं, जैसे विकलांग के रूप में और स्वतंत्रता सेनानी और एक और होता है, उन लोगों को मैंने शामिल नहीं किया है, उनका मैं आप लोगों को देख के ही बता दूंगा। पर ओवरऑल इसको ज़रूर देखना चाहिए आप लोगों को, जो अभ्यर्थी जहाँ संख्या ज़्यादा है। एस टी वाले स्टूडेंट जो हैं उनके जो एक सौ चौवालीस सीट है जिसमें टू नाइन नाइन आया आप लोगों को रिजल्ट, तो अभ्यर्थियों का मेंस रिजल्ट हुआ। एस सी वाले के लिए सात सीट है जिसमें आप लोगों को अट्ठारह रिजल्ट दिया गया bpsc आयोग के लिए। E B E B C जो है एक सौ वन थ्री टू जो आर्थिक रूप से बी सी हैं, पिछड़े वर्ग हैं, उनके लिए वन थ्री टू सीट है जिसमें थ्री नाइन नाइन आप लोगों को रिजल्ट दिया गया है। बी सी बैकवर्ड पिछड़ा वर्ग जो है उनके लिए सिक्सटी नाइन सीट है और वन नाइन टू आप लोग को रिजल्ट आया है bpsc में। बी सी एल महिला जो है, बी सी महिला, बी सी एल पिछड़े वर्ग महिला जो होती है वर्ग, उनके लिए इक्कीस सीट है जिसमें छप्पन आप लोग को रिजल्ट आया। तो देख लीजिए कितना गुना कौन सा है रिजल्ट। आप लोग इसे ज़रूर आंकड़े को देखिएगा, आंकड़े के अनुसार ही समझ पाइएगा कि कंपटीशन किस रूप से है। एक ज़रा भी गलती आप लोग को बाहर कर देगा। जैसी गलतियां हर बार जो असफल अभ्यर्थी होते हैं उनके द्वारा किया जाता है। सभी लोग अपने अंतिम प्रयास इसे समझकर आप लोग मेहनत कीजिए, उन चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए जो एक फाइनल लिस्ट में नाम लाता है। इन सब चीज़ों को देखना है। तो चलिए देखते हैं अब क्या करना है क्या नहीं करना। सबसे महत्वपूर्ण बात आप लोगों को याद रखना है, आप इस दौरान क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। चलिए सबसे पहले आप लोग क्या करना है, डॉक्यूमेंट को कंप्लीट क्लियर कर लेना है। डॉक्यूमेंट में होता क्या है, ऑल सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट जो होगा, जैसे आप लोगों का मैट्रिक रखना है। देखिए सारे डॉक्यूमेंट की आप बात नहीं होती है, bpsc में आप जाइएगा दो तीन डॉक्यूमेंट आप लोग से ज़रूर मांगेगा। जैसे मैट्रिक का आप लोग का ओरिजिनल मांगेगा, ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो होता है, फिर ग्रेजुएशन का ज़रूर मांगेगा, ओरिजिनल मांगेगा। इसलिए आप लोग ये दोनों ओरिजिनल जो होगा ये तो ज़रूर होना चाहिए और एरर मुक्त होना चाहिए। अर्थात कहने का मतलब है कोई भी त्रुटि हो तो आप लोग उसे ज़रूर सुधार लीजिए। और ये सुधार आप ये एक तरीके से कर सकते हैं, या तो जल्द से जल्द आप लोगों को आयोग में होगा तो आयोग में सुधार कर लीजिए, जैसे मैट्रिक होगा, बी एस एस सी होगा, जहाँ से आप बोर्ड कर रहे हो उस बोर्ड से, या तो ग्रेजुएशन जहाँ से किए तो उस यूनिवर्सिटी से। अगर समय नहीं है तो ये काम आप लोग कीजिएगा। मेरे कुछ डॉक्यूमेंट में कुछ एरर था तो मैंने आप लोगों को हाई कोर्ट हाई कोर्ट से एफिडेविट कोर्ट से करा लिया था, या तो रोटरी क्लब होता है वहाँ से आप लोग अपने सर्टिफिकेट के नाम से आप लोग जो सर्टिफिकेट होगा उसमें जो एरर होगा वहाँ से कोर्ट एफिडेविट कोर्ट एफिडेविट कर लीजिएगा, तो जिससे होगा क्या कि जो भी एरर होगा वो सुधर जाएगा और कम समय में होगा, और भी चीज़ों आप लोगों को ध्यान नहीं देने की जरूरत है। ये मान्य होता है आयोग में, ये ओरिजिनल होता है, ओरिजिनल ये डॉक्यूमेंट bpsc रख लेगी और बाकी चीज़ें उसको वेरीफाई कर दीजिए, वो कोर्ट से वेरीफाई तुरंत हो जाता है। आपको इसका मात्र फ़ी होगा डेढ़ सौ दो सौ रुपया फ़ी रहता है, चार्ज रहता है। तो ये काम आप लोग कर सकते हैं। मैंने ये किया था इसलिए मैं इसे बता रहा हूँ कि अगर कुछ डॉक्यूमेंट में कोई इशू होगा उसके लिए कोई आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, उसके लिए एक प्रोसेस होता है। आप लोग हाई कोर्ट या रोटरी क्लब पर जाइएगा, आप लोग ये चीज़ें कर लीजिएगा। ऐसा नहीं कि अभी आप लोग फ्रस्ट्रेट हो जाइए कि मेरे डॉक्यूमेंट में कुछ इशू है। मेरे मैट्रिक में ही मैट्रिक से ही इशू था तो मैंने उसे कभी सुधारा नहीं। उसके लिए रीज़न ये था कि बहुत सी चीज़ें छोड़ के जानी पड़ता है, जिसके वजह से इन सब चीज़ों को जब भी मुझसे कोई मांगता है, जहाँ भी मुझे देना रहता है, मैं कोर्ट एफिडेविट ही करा के देता हूँ। तो मान्य होता है, हर बार ये मान्य होता है, इसलिए टेंशन नहीं लीजिएगा आप लोग। दूसरा, आप लोग को जितना कास्ट सर्टिफिकेट है उसे वन ईयर का कास्ट सर्टिफिकेट क्लियर कर लीजिएगा। जैसे आप लोग जनरल ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट कोई बनाए हुए हैं ई डब्ल्यू एस का, तो उसे वन ईयर का वैलिड होता है अब से। साथ में जो बी सी होंगे, ओ बी सी होंगे, उनके द्वारा भी बनाया जाता है, तो उनका भी एक ईयर का सारा सर्टिफिकेट आप लोगों को क्लियर होना चाहिए, एक ईयर का ही मान्य होगा, उससे बाद का मान्य नहीं होता है। साथ में आप लोग आवासीय और जो आवासीय होता है वो सर्टिफिकेट वो ज़रूर बना लीजिएगा, ये ज़रूरी होगा। और साथ में महिला कैंडिडेट के लिए आप लोग याद रखिए, महिला कैंडिडेट महिला कैंडिडेट को अपने पिता के नाम से सारे डॉक्यूमेंट क्लियर कराने हैं, ना कि पति के नाम। जिनका शादी हो गया है उनका उनकी भी बात यहाँ हो रही है। आयोग देख देगा आप लोग, जस्ट आप लोगों को एक नोटिफिकेशन में क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए आज के ही सबमिट में आप लोग को देख लीजिएगा, या तो प्रीवियस ईयर को मैं आप लोगों को डॉक्यूमेंट अपना एडमिट कार्ड आप लोगों को मैं शेयर कर दूंगा, जिससे आप लोग समझ जाइए कि किन किन डॉक्यूमेंट का मांग होता है वहाँ पर। इन सब चीज़ों को समझ लीजिएगा अभी नहीं, बाद में लास्ट our आप लोगों को प्रॉब्लम क्रिएट ना हो तो सभी चीज़ों को कवर कर लेना है। वर्क एक्सपीरियंस, अगर कोई कहीं वर्क कर रहे हैं आप लोग, जो स्टूडेंट अभी वर्क कर रहा है, तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जरूर आप लोग अप्लाई कर दीजिए, ताकि जब इंटरव्यू हो तो आप लोग को ईजिली मिल जाए। केवल नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है वो आप लोगों को वर्क वर्क एक्सपीरियंस के तौर पर आप लोगों को मिलेगा। तो ये सबसे पहले डॉक्यूमेंट जो रिलेटेड चीज़ें होती है आप लोग को कर लेना है, और यह जल्द से जल्द आप लोग अप्लाई कर लीजिए सारे जगह जिनका हो गया है, कोई दिक्कत नहीं, वो अगला अगले चीज़ों पर ध्यान दीजिए। इंटरव्यू ओरिएंट वर्क क्या है आप लोग को करना है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यह है। इंटरव्यू ओरिएंट जो है आप लोग को क्या करना है, जी एस पेपर का जो करेंट हो रहा है इशू उससे रिलेट करके सारे टॉपिक को कवर कर लेना है। जो भी करेंट अभी देख रहे हैं अपने मैगजीन आपसे, आप जो भी पेपर पढ़ते हैं, आप जो भी पेपर पढ़ते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले द हिंदू और हिंदी मीडियम वाले अगर पढ़ रहे हैं दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण, तो वो दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण, और एक रीजनल पेपर बिहार का प्रभात खबर या दैनिक जागरण जरूर पढ़िएगा, क्योंकि बिहार रिलेटेड जो बोर्ड के मेंबर होंगे बिहार से रिलेटेड होंगे, और वो क्या करते हैं कि जब जाते हैं उससे पहले न्यूज़ ज़रूर देखते हैं, तो आज के न्यूज़ का ही कोई टॉपिक प्रश्न पूछ सकता है, जैसा कि हम लोग से पूछा गया था। तो पेपर आज से आप लोग रिवाइज करना शुरू कर दीजिए, रीजनल पेपर और जो भी पेपर है दैनिक जागरण हिंदी वाले, इंग्लिश वाले, द हिंदू, तो इन सब चीज़ों को करना है। करंट अफेयर्स कोरिलेट जिस जी एस पेपर को कवर करना है। साथ ही ऑप्शनल पेपर के जो ऑप्शनल पेपर है उसे आप लोग मेन क्रक्स देख लीजिएगा, सारे चीज़ों को कवर, कवर करना है। करंट अफेयर्स जो जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसको अलग से आप लोग एक नोट्स बना लीजिएगा। नोट्स पॉइंट वाइज होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पाँच सौ शब्दों में करंट बना लीजिएगा, की पॉइंट में बना लीजिएगा, की पॉइंट। जैसे अगर मान ले रूस यूक्रेन के संबंध में अपने से इंटरव्यू बोर्ड में पूछ लेता है, बोर्ड मेम, बोर्ड मेंबर या बोर्ड के जो चेयरमैन होंगे, चेयरपर्सन होंगे, उनके द्वारा अगर प्रश्न पूछ लेता है रूस और यूक्रेन के बारे में आपकी क्या समझ है या इतना क्यों हाइपर है विश्व रूस और यूक्रेन को लेकर, तो इसमें कुछ की पॉइंट आपको बताने लायक बताने की स्थिति में हो, पाँच दस पॉइंट ऐसा हो बताने के, जब तक वो नहीं अगला प्रश्न कर देते। जब आपके प्रश्न से वो सर्टिफाइड हो जाएंगे तो नेक्स्ट प्रश्न कर लेंगे, या तो नहीं सर्टिफाइड होंगे तो भी वो नेक्स्ट प्रश्न करते हैं। ऐसा नहीं कि रिजिड करेंगे आपको किसी प्रश्न पर। याद रखना, इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हॉबी को अच्छे से सेलेक्ट कर लीजिएगा आप लोग। देखिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण होता है हॉबी। अगर आप जो हॉबी रखता है आप लोग, आपके संबंध में वो पूछा जाता है वहाँ पर, तो हॉबी में होता है क्या है, क्या उससे आपके व्यक्तित्व झलकता है कि आपके हॉबी किस रूप से निखर के सामने आया। हॉबी वो चीज़ होता है जो आप खाली समय में करने की इच्छा रखते हो। यस चीज़ों में मान लीजिए किसी का कुकिंग वो हॉबी नहीं हो सकता है। इसी प्रकार का ये परिभाषा कुछ है, मैं उसे अलग से एक्सप्लेन करूँगा क्लास में। हॉबी ओरिएंट काम वर्क कर लेना है आप लोगों को, अभी से सोच लेना है वैसा हॉबी आप लोगों को क्या रखना है, आपने स्पेशल क्या है जो आपके व्यक्तित्व को निखारे, व्यक्तित्व की पहचान दिलाए, तो इन सब चीज़ों को कवर करना है। नहीं तो इंटरव्यू बोर्ड में मैम जो मैम होंगी, मैडम होंगी, आपको इस पर पकड़ सकती है, इन सब चीज़ों को उलझा सकती है, तो इन सब चीज़ों को उलझना नहीं है। नेक्स्ट है आप लोगों को इस दौरान इंटरनल वर्क क्या करना है, स्वयं के अंदर की चीज़ों को कैसे बिल्डअप करना है, कॉन्फिडेंस आप लोगों को करना है, बिल्डअप वर्क करना है इसमें आप लोगों को कॉन्फिडेंस बिल्डअप वर्क। तो इसके लिए बहुत से माध्यम है, आप लोग पॉजिटिव थिंकर पढ़ सकते हैं, पॉजिटिव वर्क कर सकते हैं। साथ ही आप लोगों को जो सफल अभ्यर्थी हैं उनके मॉक इंटरव्यू को देख सकते हैं। इस दौरान बहुत सी चीज़ें आप लोग को सीखने को मिलेगा। तो ये सब चीज़ें आप कॉन्फिडेंस पॉजिटिवनेस आप लोग को रखना है। कोई भी अगर मान लीजिए आपने नेगेटिव बातें हैं उसको अभी त्याग देना है कि मेरा होगा या नहीं होगा। अब आप उस पड़ाव पर हैं जहां आप एक कदम बस पीछे हैं, तो पॉजिटिव ही लेकर जाइए बोर्ड ऑफिस के अंदर। तो होगा क्या, उससे बहुत सी चीज़ें अगर गलत होने वाली भी रहती है तो वो सब चीज़ें हट जाती है और एक ऑरा बनता है जिससे आपको इन, इन आपको इंटरनल पॉजिटिव रखता है। आप अंदर से कॉन्फिडेंस है तो आंसर भी कॉन्फिडेंस निकलता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है। नो कंफ्यूज रहना इस दौरान, सबसे इम्पोर्टेंट है इन सब चीज़ों को लेकर जितना मैं अभी बात किया उसमें आप लोग को नो कंफ्यूज रहना है, किसी बात को लेकर कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है स्वयं में या सामने वाले के लिए। अगर बोर्ड मेंबर कोई प्रश्न कर रहा है या मॉक इंटरव्यू में कहीं प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं तो या तो स्वयं भी कंफ्यूज मत रहिए, ना सामने वाले को कंफ्यूज कीजिए। किसी प्रश्न का उत्तर अगर आप दस शब्द में ही जानते हैं तो दस शब्द में ही दीजिए। इससे होगा क्या, सटीक आंसर देने की प्रवृत्ति जब डेवलप हो जाएगी तो इससे होता है क्या कि आप लोग के अंदर, ये स्टूडेंट के अंदर होता है कि पॉजिटिव इम्पैक्ट निकलता है। साथ में इंटरव्यू जो ले रहे हैं मेंबर उनमें ये पता चलता है कि बच्चे के पास, स्टूडेंट के पास, अभ्यर्थी के पास सारगर्भित ज्ञान है उन चीज़ों को लेकर। यहाँ पर विविधता यहाँ नहीं दिखाना है। दस से पंद्रह मेरा इंटरव्यू चला था, अट्ठाईस से तीस मिनट का इंटरव्यू चला था, तो सोच के देखिए कि इस दौरान कितनी चीज़ों को मैंने सवाल जवाब दिए होंगे। इस दौरान मैं बस गलती मेरी जहाँ तक मुझे लगता है, मैं हिंदी भाषी के रूप में हूँ, तो कुछ शब्द पूछे गए थे उनसे बोर्ड मेंबर के द्वारा। एक बोर्ड मेंबर थे जो इंग्लिश से सवाल कर रहे थे, जहाँ पर मैं असहज महसूस कर रहा था, उसी में मुझे कहीं त्रुटि हुई थी। और वैसे भी मैं इंग्लिश में थोड़ा सा वीक हूँ, जिसमें मैं प्रयास लगातार कर रहा हूँ। कुछ कुछ शब्द ऐसे आ जाते हैं जब सीखा जाता है तो अगले स्तर पर उसे, तो ये निगेटिव नहीं है, बस मेंटेन करने वाली बात है। प्रश्न वही किया जाता है इंग्लिश में जो आपके सब्जेक्ट और टॉपिक रिलेटेड, तो उन सब चीज़ों को कवर कर लेना है, इन सब चीज़ों को लेकर आगे बढ़ना है। नेक्स्ट क्या काम करना है, अंतिम समय में क्या करें। तो सबसे पहले तो आप लोग जो ये टेंडेंसी डेवलप कीजिए कि जो समय है प्रैक्टिस क्या करना, पढ़े हुए ज्ञान को सीमित समयावधि में परीक्षा होती है। ये आप लोग को पंद्रह से बीस मिनट का इंटरव्यू होता है। अगर बहुत ही ख़राब स्थिति आपका रहेगा तो दस मिनट में ही, आठ मिनट में ही आपको बाहर कर दिया जाएगा। पर अमूमन ये बहुत रेयर केस में होता है। पर औसत स्टूडेंट की बात की जाए तो पंद्रह से बीस मिनट का इंटरव्यू ज़रूर चलता है। अब बीस प्लस इंटरव्यू आपका रहे तो समझिए आपका बहुत ही अच्छा इंटरव्यू जा रहा है। मेरे एक दोस्त है, उनका इंटरव्यू तैंतालीस मिनट चला था। वो भारत सरकार के ब्रांड एम्बेसडर है, उस वक्त भारत अभियान के, बिहार सरकार के आप लोगों को इसके हैं, चाइल्ड लेबर के ब्रांड एम्बेसडर है बिहार सरकार के, उनका तैंतालीस मिनट चला था इंटरव्यू। तो सोच के देखिए, आप अगर इंटरव्यू अगर वो बेस्ट बेस्ट हैं, आप बेस्ट हैं उन सब चीज़ों में, तो आपके लिए वो बहुत ही बेहतर होगा। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है, आप इन सब चीज़ों को आगे लेके जाना है इंटरव्यू तक। तो सीमित ज्ञान समय और सीमित समय में आंसर देने की एक टेंडेंसी डेवलप कीजिए ताकि बेहतर आपके अंदर से पॉजिटिवनेस निकले। साथ में इसलिए परीक्षा वातावरण का अभ्यास करते रहिए। कहने का मतलब है आज से आप अपने फ्रेंड सर्किल में जो जिनका मेंस जो एग्ज़ाम यूपीएससी या पीसीएस स्तर का तैयारी करते हैं उनसे आप कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। आप या तो टेबल एक ऐसा टेबल आपके पास, सभी लोगों के पास स्टडी टेबल होता है, उसके सामने एक बड़ा सा आईना रख लीजिए। आईना के सामने आप लोग उन सब चीज़ों को बोलिएगा।
तो अभ्यास करने से होगा क्या, जो सामने फेस देखिएगा तो देखने के बाद होता है क्या कि कन्फ्यूज़न जो होता है, बोलने का स्टाइल होता है कि आप उस रूप से कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, सब वातावरण को क्रिएट कीजिएगा। आज ही बड़ा सा आईना रख लीजिएगा जिसमें से आप लोग को कमर से ऊपर का स्पेस आप लोग को नज़र आए पूरा आईना में। तो आप लोग को टेबल पर बैठ के अच्छे से परीक्षा का जो कंडीशन होता है उसके अनुसार आप लोग मॉक दे सकते हैं, स्वयं भी दे सकते हैं। जो भी पढ़े उसके बारे में कुछ बोलिए वहाँ पर आईने के सामने, मिरर के सामने। तो इससे होगा कि आप कन्फ्यूजन आपको जो होगा, हेजिटेशन होगा, दूर दूर होगा। ये सब करने से आप लोग को ये करना ही है और सारे लोग करते हैं, सभी अभ्यर्थी करते हैं जिनका सिलेक्शन हो जाता है। हमने भी किया, जो जिनका सिलेक्शन हो गया उन, उन्होंने भी किया है। ये सब चीज़ें आप लोग कर सकते हैं। किसी भी मॉक टेस्ट में शामिल हो तो मूल्यांकन करें कि आप किन विषयों पर कमज़ोर थे, अर्थात किन टॉपिक पर कमज़ोर थे। तो इन सब चीज़ों को आप लोगों को कवर करना है कि आप मॉक टेस्ट कहीं भी दे रहे हो, आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर दे रहे हो, तो वहाँ से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसको नोट डाउन जरूर कीजिएगा। और उस जो वीक जो वीक जो रहा है आप लोग के लिए, जो वीक पोर्शन रहा है, उन सबों को एक लिस्ट बना लीजिएगा। उसके बाद उन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से आप लोग फिर से रिवाइज करके तैयारी करके आगे बढ़िएगा, ताकि आप लोग बेहतर तरीके से मॉक को दे सके। अगले मॉक को कॉन्फिडेंस बिल्डअप कीजिए ताकि हम लोग बेहतर तरीके से आगे बढ़ेंगे। चलिए आप लोग नेक्स्ट बात करेंगे कि इन समय के साथ क्या करना है। आप लोग को समय के साथ कोऑर्डिनेट करने की कोशिश कीजिए। अभी होगा क्या कि अभी रिजल्ट आया है तो दो से पाँच दिन क्या होता है, उत्साह, अति उत्साह के कारण आप लोग चीज़ों को चलिए करेंगे। बहुत से दोस्त को, दोस्त लोग पर, रिलेटिव लोगों का फ़ोन आएगा, तो वन साइड रखिए चीज़ों को और चीज़ों को साथ कोऑर्डिनेट करते हुए चीज़ों को साथ आगे बढ़िए। सारी चीज़ों को आगे करते हुए नेक्स्ट आप लोग जितना पूछा जाए उतना जवाब देने वाली प्रवृत्ति को विकसित कीजिए, ताकि टू the point आप लोग बात रखें, टू the point रहें। ऐसा नहीं कि भावनाओं में बह के किसी प्रश्न का उत्तर देने की जवाबदेहता जो पहले से होती है, अमूमन होता है सारे स्टूडेंट में, ये लगभग स्टूडेंट में होता है, तो उसको सुधारा जा सकता है इस दौरान। तो ये क्या करना है, जितना पूछा जाए उतना जवाब देने वाली प्रवृत्ति को विकसित करना है। नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट आप लोगों को शालीन व्यवहार, नेक्स्ट सबसे इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा ये इंटरव्यू का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। शालीन व्यवहार को विकसित करें। किसी प्रश्न, कोई प्रश्न नेगेटिव प्रश्न पूछ रहा है, सेंसिटिव प्रश्न पूछ रहा है, या इस प्रकार से प्रश्न पूछ रहा है जो आपके व्यक्तित्व को धक्का दे रहा है या व्यक्तित्व से संबंधित प्रश्न चिन्ह कर रहा है, तो उसमें भी आशील आ, जो आशीलीन व्यवहार होता है नहीं करना है, उसमें शालीनता व्यवहार, संयमित व्यवहार के साथ आंसर देना है। क्योंकि वहाँ पर आपसे बोर्ड ये पूछता है कि आप में टेंडेंसी कैसी, मानसिकता किस रूप से डेवलप किए हुए, विषम परिस्थिति में आप कैसे जवाब देते हैं। तो शालीन व्यवहार को विकसित करने की टेंडेंसी आप लोग लेकर आइए ताकि आप लोग बेहतर तरीके से आंसर दे सके। साथ ही आप लोग को नेक्स्ट क्या करना है, देखिए इसके लिए बहुत सी चीज़ें, रणनीति है, आप लोग को रणनीति बनानी है। तो ये क्या करना है, सबसे पहले तो आप लोग इम्पोर्टेंट रहता रखना है गार्बेज जो होता है, जो कूड़ा करकट शब्दों में भाषा किया जाए गार्बेज, से बचे। बिना मतलब की चीज़ें पढ़ने से समय बर्बाद न करें। जो भी पढ़े सही तरीके से पढ़े, बार बार दोहराए उसे। अभी होगा क्या, आप सोचिएगा इस पंद्रह से बीस दिन जो समय अभी बीतेगा उसमें सोचिएगा मैं सारे सिलेबस को कवर कर लूँ, सारे चीज़ों को कवर कर लूँ, जितना बुक होगा मटेरियल सारे एक आज टेबल पर आ जाएगा एक से दो दिन पर। वो एकदम नहीं करना है आपको। मैंने अभी क्या बोला, जिन इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसको कवर करना है। वो लिस्ट बना हुआ रहता है सभी लोगों का, मेंस का बना रहता है, नहीं तो अभी तक तो याद रहता है सभी अभ्यर्थियों का, उन लिस्ट को ही कवर करना है। नेक्स्ट है पढ़े लिखे सभी तरीके को, जो पढ़े सही तरीके से पढ़े, उसे बार बार दोहराने के, वही आईने मिरर के सामने दोहराने की, मिरर ले लीजिएगा, मिरर आईना ले लीजिएगा, आईना के सामने वो चीज़ें कर सकते हैं आप, तो कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। साथ ही में खुद का जो नोट्स बनाए या बनाएंगे इंटरव्यू mock interview के दौरान, उस पर ही विश्वास रखिए, इसके अतिरिक्त कुछ नहीं करना है, नहीं तो बहुत सी चीज़ें आपके अनफेवर चला जाएगा। तो जो नोट्स बना रहे हैं उस पर विश्वास रखिए। नेक्स्ट है बहुत ज़्यादा किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। एक ही किताब को आप लोग दस किताबों को एक बार पढ़ने से अच्छा है एक किताब को ही दस बार पढ़ लीजिए। अभी कहने का मतलब है, सबसे पहले तो आप लोग देखिए यहाँ पर दो चीज़ें मैं बताना ज़रूरी समझता हूँ। जैसे आप लोगों को अभी दो पार्ट में आंसर जब आएगा, जैसे पीटी ओरिएंट पार्ट प्रश्न होगा और मेंस ओरिएंट प्रश्न होगा। मेंस के लिए आप लोग बहुत बेहतर तरीके से तैयारी होगा। बहुत से स्टूडेंट का भी पीटी चल रहा है, सिक्सटी सेवन bpsc चल रहा है, उनका भी रिजल्ट आया है। तो उन अभ्यर्थियों के लिए तो ये आसान होगा। जिनका रिजल्ट नहीं आया है, तो जिनका रिजल्ट क्या है सिक्सटी सेवन नहीं है देना चाह रहे हैं और उनका रिजल्ट आ गया, बहुत से जॉब कर रहे हैं, उन लोगों के लिए क्या करना है, तो लूसेंट बूस्टर या क्राउन का बुक ले लीजिए आप, या कोई वन लाइनर जो बुक होता है जहाँ सारगर्भित रूप से दिया हुआ है, उसे one liner point main main point को पढ़ लेना है, ताकि जो वन लाइनर प्रश्न पूछे जाते हैं उसको दे आपको उत्तर देने में सहज होंगे। सभी अभ्यर्थी करते हैं, तो यह ध्यान रखना है। पीटी ओरिएंट के रूप में मेन क्रक्स को पढ़ने के लिए इन दो बुक को रेफर कर सकते हैं, और भी बहुत से बुक्स हैं वो आपके अनुसार देख लीजिएगा, जो वन लाइनर प्रश्न, ऑब्जेक्टिव प्रश्न, महत्वपूर्ण टॉपिकों को शामिल किया है। तो इन सब चीज़ों को देख, मेंस ओरिएंट चीज़ें तो आप लोग लगातार पढ़िएगा भी, तो उसे उस और से देखना है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे इस दौरान क्या करना है, अपने शेड्यूल में क्या करना है। एकदम नींद बेहतर लेना है, पकाना नहीं है कि मेरा रिजल्ट क्या होगा नहीं होगा, उसे हेजिटेट नहीं करना, उसे ओवर ओवरलैप नहीं करना है। बस क्या करना है आप लोगों को करना ये है कि इस दौरान आप लोग है, ये हेल्दी खाना खाइए। नेक्स्ट है जो एक्सरसाइज है, मिनिमम तीस दिन तीस मिनट का एक्सरसाइज लगातार करिए, बॉयज़ गर्ल दोनों, ताकि आप पे पॉजिटिवनेस भी डेवलप हो, ताकि और भी बेहतर तरीके से निखर कर सामने आए और सारे चीज़ों को हम लोग बेहतर तरीके से कर सकें। मेडिटेशन कीजिए, अपने बारे में सोचिए, खुद के बारे में सोचिए कि आप एक प्रशासक के रूप में बेहतर क्या कर सकते हैं, क्या आपसे प्रश्न पूछा जाता है उसी इंटरव्यू बोर्ड के इर्द गिर्द में। मैं एक प्रशासक, एक मैं इंटरव्यू बोर्ड रहूँ, बोर्ड के रूप में मेंबर में रहूँ, तो मैं क्या प्रश्न कर सकता हूँ अभ्यर्थी, इस रूप का मेडिटेशन आप लोग कर सकते हैं।
ताकि चीज़ों को समझने और समझाने में आसान हो। तो ये बहुत ही ज़रूरी है मेडिटेशन इस रूप से आप लोग करिए। यहाँ पर योगा नहीं समझ लीजिएगा आप लोग, क्योंकि मेडिटेशन इस रूप से करना है जिसमें आप लोग ये समझिए कि मैं अगर बोर्ड मेंबर रहा तो सामने जो अभ्यर्थी बैठा हुआ उससे मैं कौन कौन सा प्रश्न क्रिएट कर सकता हूँ, उनसे कौन कौन सा प्रश्न पूछ सकता हूँ और एक अभ्यर्थी के रूप में मैं प्रश्न एक बोर्ड को कैसे दे सकता हूँ, इस पर विचार कीजिएगा। बहुत से समस्याओं का हल यहीं मिल जाएगा आप लोगों को। बहुत से देखिएगा इजी फॉर्मेट में यही स्टेप अपनाइए आप लोग, तो बहुत बेहतर तरीके से आप लोग आगे आ सकेंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर कुछ अवॉइड करना है, कुछ थ्री आप लोगों को कॉन्सेप्ट को, उससे आप लोगों को दूर रहना है। अवॉइड अननेसेसरी वर्क को अभी दम बंद कर दीजिए इस एक महीने के लिए, एक महीने के लिए आप लोग बंद कर दीजिए अवॉइड अननेसेसरी वर्क जो भी होगा। नेगेटिव थॉट को एकदम बंद कर दीजिए, कोई भी नेगेटिव थॉट आता है उसे पॉजिटिव में बदलने का प्रयास कीजिए ताकि बेहतर तरीके से आप लोग निखर के सामने आए। अंतिम प्रयास आप लोगों का अंतिम रिजल्ट रिजल्ट जो आएगा, लिस्ट आएगा, फाइनल लिस्ट जो आएगा उसमें आप लोगों का रिजल्ट हो। और लास्ट में अति उत्साह या एम्बुलेंस जो होता है तो उसे आपसे दूर रहिए। अति उत्साह में नहीं आना है कि मेरा मेंस हो गया। देखिए बहुत से मेंस हो जाने के बाद भी जिनका सिलेक्शन नहीं होता, जिसमें मैं शामिल हूँ, तो इन सब चीज़ों को नहीं करना है। आप देख सकते हैं मैं आपके सामने हूँ, तीन तीन इंटरव्यू दे के बैठा हुआ हूँ। तो अति उत्साह में नहीं आना है। बहुत से स्टूडेंटों में अति उत्साह आ जाता है, इससे जो होता है क्या, उनके आसपास के दोस्त होंगे, उनके द्वारा कुछ ऐसी चीज़ें बताई तो अब तो आपका फाइनल रिजल्ट हो गया, तो अंदर से आता है कि मैं अब तो अफसर बन गया। अभी नहीं बने हैं, अभी एक लिस्ट पायदान बाकी है। तीन पायदान जो था महत्वपूर्ण पायदान, आपने उसे दो पायदान प्राप्त कर लिया है। एक लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट पायदान जो होता है और सबसे महत्वपूर्ण पायदान होता है, अगर इसे पास कर लेते हैं तो आप एक सफल व्यक्ति बन जाइएगा। इसको अति उत्साह में नहीं लीजिए, चीज़ों को अपने पॉजिटिव इम्पैक्ट में लेकर आइए, चीज़ों को आगे बेहतर तरीके से हम लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे क्या, आज इतना ही है आप लोग के लिए। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट बात करेंगे पोस्ट प्रेफरेंस आप लोग किस रूप से भरिएगा। बहुत सा पोस्ट प्रेफरेंस भरने में बहुत से अभ्यर्थियों का गलत होता है, क्योंकि एक केस आया था जिसमें रैंक था जिनका फोर और उन्होंने प्रेफरेंस के रूप में जो एस डी एम का पद था वो नहीं प्रेफर किया था वन टू में, तो जिनसे उनको लोअर पोस्ट मिल गया था, लोअर पद मिल गया था। तो ये सब गलतियाँ नहीं करना, ये अमूमन देखने को मिलता है। पोस्ट प्रेफरेंस कैसे भरना है उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिर ड्रेस कोड क्या होना चाहिए, ड्रेस कोड में आप लोगों को मैं विशेष चर्चा करूंगा। फिर भी अभी चर्चा इस रूप से बता सकता हूं कि आप लोगों को ड्रेस कोड के रूप में आप लोग बॉयज़ जो होंगे लाइट लाइट शर्ट होगा वो लेने का प्रयास कीजिएगा। गर्मी का सीज़न होता है, जब अभी इंटरव्यू आप लोग अगर एक महीने के अंदर हो जाता है तो गर्मी का सीज़न होगा, उसके अनुसार आप लोगों को ड्रेस कोड आप लोगों को लेना है। पर आप लोगों को उसके छोटे छोटे पॉइंट जो ड्रेस कोड के उस पर मैं विशेष चर्चा करूंगा। महिला अभ्यर्थी के लिए आप लोगों को लाइट साड़ी ही प्रेफर कीजिए, बहुत बेहतर रहेगा। आप लोग सलवार सूट भी पहन सकते हैं, पर अमूमन लाइट साड़ी जो होता है एक बेहतर तरीके से एक निखार के आप लोगों को लाता है। तो बोर्ड किसी भी ड्रेस कोड को डेवलप नहीं किया है, पर एक अभ्यर्थी प्रशासक के रूप में आप कार्य करेंगे तो आपसे ड्रेस कोड की उम्मीद रखता है आयोग, तो उस पर क्या है उस पर हम लोग विशेष चर्चा करेंगे लास्ट नेक्स्ट वीडियो में। साथ ही मॉक टेस्ट क्या होगा, किस रूप से होगा, मैं नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसी में हम लोग बात करेंगे। और जो भी टेस्ट मॉक टेस्ट होगा वो लोग भी फ्री होगा, और किस रूप से कौन कौन से बोर्ड में शामिल होंगे उस पर जल्द ही आप लोग सूचना दे दिया जाएगा। और ये वीडियो अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए ताकि और भी लोग हमसे जुड़ सके जो सफल अभ्यर्थी है। यहाँ पर उन उन पॉइंट की बात की जाएगी जो असफल न होने के लिए कुछ मंत्र हैं असफल होने के लिए। क्यों असफल व्यक्ति आपको उन पॉइंटों को बताता है जो एक सफल व्यक्ति के द्वारा नहीं बताया जा सकता है। क्यों सफल व्यक्ति सफल हो गया वो पॉजिटिव बातों उन बातों को बताएगा जिसके आधार पर आपका सिलेक्शन होगा, पर किन आधारों पर सिलेक्शन रुक सकता है ये कोई नहीं बताता है। यही आपको अगर कर लेते, ये पॉइंट अगर कवर कर लेते किन आधारों पर आपका सिलेक्शन नहीं होगा, तो सिलेक्शन तो हो ही गया ना। तो ये आप लोग को काम करना है, इसके लिए हम लोग लोग के सामने है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि यहाँ पर सफल अभ्यर्थी भी आपको गाइड करेंगे, असफल व्यक्ति भी गाइड करेंगे। बस है कि उसे आप इस रूप से लीजिए कि आपका सिलेक्शन कैसे हो, उसमें जो नेगेटिव और पॉजिटिव बातों को कैसे आप लोग मर्ज करके अपना सिलेक्शन लेते हैं। तो इन सब चीज़ों पर हम विशेष बात करेंगे। Thanks for watching. हमें हमारा साथ हमारे साथ बने रहने के लिए नेक्स्ट वीडियो तो हम लोग जल्द से जल्द आप लोग तक पहुँचेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग मिलते हैं। Thank you.